So now Ircon International Limited, why Ircon is best in railway stocks. दो सौ चौसठ रुपए पैंतालीस पैसे का प्राइस हमें देखने को मिला है एंड बहुत ही रीजनेबल प्राइस पर मिल रहा है। अगर आप railway स्टॉक में कोई अच्छा चुनाव करना चाहते हैं, ircon पर आपकी नजर होना चाहिए। एंड ऐसे में कई सारे एनालिस्ट यहाँ पर कह रहे हैं कि पूरे पीएसयू पैक के अंदर भारी गिरावट आने वाली है। ऐसे में क्या ircon उससे जूझने वाला है? क्या आपको एक लोअर प्राइसेस पर ircon देखने को मिलेगा? बहुत सारी बात है ircon के बारे में जो कि करनी पड़ेगी एंड हम शुरुआत करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ircon के ऊपर एंड एनबीसीसी के ऊपर निगेटिव मत होइएगा, कभी भी निगेटिव मत होइएगा, बिकॉज ये काफी स्ट्रॉन्ग आपको देखने को मिलेंगे। कोई यहाँ पर कोई बढ़ा चढ़ाकर एक तेजी नहीं आई, जो तेजी आई जो कि एक ट्रिगर्स की वजह से थी वो सब गायब हो चुकी है। आपको जो प्राइस मिल रहा है वो बिल्कुल निचोड़ा हुआ प्राइस मिल रहा है एंड जो भी अगर गिरावट आएगी तो वो सिर्फ और सिर्फ पीएसयू पैक के अंदर जो गिरावट आनी है, बिकॉज काफी सारे स्टॉक्स हैं आपके फील्ड के अंदर जो कि काफी हाई वैल्यूएशन पर काम करें। मेरे पास रीजंस हैं एंड काफी स्टडी करने पर ये समझ में आता है कि यस ircon बेस्ट है एंड बाकी सब में करेक्शन आ सकता है। एंड कल की ही खबर है और ब्रोकर्स कुछ और मन बनाए हुए हैं, अप टू 51% क्रैश हो सकते हैं ये स्टॉक्स। पांच स्टॉक का नाम लिया गया है, RVNL, ircon, IRCTC, RailTel and RITES. इनमें से सिर्फ और सिर्फ ircon जो है उसको अप रखा गया है, बाकी सब डाउन करे गए। कैसे, मैं आपके सामने रीजन रखता हूं। बट यहां पर आपको मैं बता दूं कि अगर कोई भी पीएसयू की वजह से गिरावट आती है तो ये सिर्फ और सिर्फ एक बाई ऑन डिप होगा, जो कि मार्केट में एक कहावत अब बन चुकी है पूरी तरीके से। अब हायर साइड पे जो फंसा हुआ है, देखिए प्राइस आएगा बट उसमें टाइम लगेगा। 360 रुपए का हाई है एंड मैं आपको बता दूं कि आपको पता होना चाहिए कि भैया यहाँ पर ट्रिगर्स की वजह से ये सब तेजी होने वाली है एंड प्ले किया जाएगा, बिकॉज पांच साल में ये इलेक्शन का टाइम आता है। ऐसे में इंटरिम बजट भी है आपका, यहाँ पर फुल बजट भी पड़ जाता है एंड इलेक्शन भी पड़ जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि बिल्कुल ट्रेडर फ्रेंडली टाइम होता है ये, और बहुत सारे लोग बहुत लंबे टाइम से स्ट्रेटेजी बनाते हैं, तो उस पर काम करते हैं। पीएसयू यहाँ पर ट्रिगर किया गया, वो ऊपर ले जाया गया। 360 रुपए वाला स्टॉक आपको दो सौ चौसठ पर मिल रहा है एक रीजनेबल प्राइस पर एंड वो प्राइस आपको कुछ ऐसे समझ में आ सकती है। आपके सामने एक प्लेट है, आपके सामने एक प्लेट है एंड यहाँ पर लार्सन एंड टोबो को मार्केट कैप देखिएगा चार लाख पचानवे हजार करोड़ का है एंड ऑर्डर बुक आप देखेंगे तो पांच लाख तीन हजार दो सौ करोड़ रुपए की है। वहीं अगर आप एचसीसी का मार्केट कैप देखेंगे, यानी कि हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी का मार्केट कैप अगर आप देखोगे आठ हजार तीन सौ छप्पन करोड़ का देखने को मिलेगा at that time. But order book अगर आप देखेंगे तो नौ हजार पांच सौ चौंतीस करोड़ रुपए की देखने को मिलेगी। वहीं अगर आप देखें ircon का मार्केट कैप कितना है, चौबीस हजार नौ सौ करोड़ का मार्केट कैप है करंट प्राइस के हिसाब से। एंड यहाँ पर आपके सामने ऑर्डर बुक कितनी है, सत्ताईस हजार दो सौ चार करोड़।
पूरी बात से क्या समझ में आ रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ एक स्लाइड नहीं है, आपको ये समझना चाहिए कि इधर भी आप कंपैरिजन कर लेंगे, इवन आईआरवी पर भी अगर आप देख लेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो कंपनी का मार्केट कैप आपको देखने को मिल रहा है वो लगभग लगभग आपकी ऑर्डर बुक के आसपास देखने को मिलता है, कम ज्यादा थोड़ा सा रहता है। एंड यही हमें under valued and over valued समझ में आता है। कुछ कुछ जगह भी हमें मिल जाती है कमाने के लिए कि भैया मा-, यहाँ पर ऑर्डर बुक चल रही है पचास हजार करोड़ की एंड मार्केट कैप चल रहा है यहाँ पर तीस हजार करोड़ का, तो बीस हजार करोड़ का ये डाइवर्जेंस कैसा है, जबकि सारी कंपनियां यहाँ पर जो है अपने ऑर्डर बुक के बराबर यहाँ पर मार्केट कैप चल रहा है। एक्चुअल में ये मैंने सिर्फ और सिर्फ देखा है एंड समझा है, तो इसीलिए मैं आपके सामने रख रहा हूं कि काफी कंपनियों में ये पूरा पैटर्न मिल रहा है, तो मुझे पैटर्न रखना यहाँ पर जरूरी हुआ, इसीलिए मैं आपके सामने रख रहा हूँ। एंड दैट्स वाई यहाँ पर जो ircon का मार्केट कैप है वो अपने ऑर्डर बुक के लगभग लगभग पास है, जैसे कि बाकी कंपनियों में हमें देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में ircon इसीलिए एक रीजनेबल प्राइस पर मिलता है, जबकि ऑर्डर बुक से एक छोटा मार्केट कैप कैप्चर करके बैठा है। बहुत सारी गिरावट इसके अंदर ऑलरेडी हो चुकी है, वो एक रीजनेबल गिरावट थी, बट जो अभी प्राइस मिल रहा है वो एकदम सटीक प्राइस, एक रीजनेबल प्राइस मिल रहा है। एंड आपका जो पी रेशियो है वो 25.81 पर है, इंडस्ट्री पी आपका 46.89 पर चल रहा है। आप इंडस्ट्री पीयर कंपैरिजन जो आपका पी रेशियो है काफी यहाँ पर कंफर्टेबल जोन में है। प्राइस टू बुक वैल्यू की भी बात करेंगे तो 4.10 टाइम है एंड 4.10 टाइम कोई बहुत बड़ा प्राइस टू बुक वैल्यू नहीं है। आपका जो पीयर कंपैरिजन आरवीएनएल है वो ज्यादा यहाँ पर महँगा देखने को मिलता है। आप यही चीज आरवीएनएल पर अगर आप रखेंगे तो मार्केट कैप आपको 1 लाख करोड़ के ऊपर मिलेगा, बट ऑर्डर बुक आपको 80,000 करोड़ के आसपास मिलेगा। लमसम लमसम 30,000 करोड़ का मार्केट कैप कुछ ज्यादा देखने को मिलता है। ऐसे में हायर साइड से 30% की गिरावट जो है वो नीड है आरवीएनएल के अंदर स्टॉक के में। इस प्राइस से 560 या पाँच रुपए का प्राइस चल रहा है, वहाँ से 30% करेक्शन की नीड है। तो ये पूरी बात समझ में आ रही है क्योंकि एक पैटर्न सा हमें देखने को मिल रहा है एंड उसी पैटर्न के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर म्यूचुअल फंड वाले सब यहाँ पर बेच के जा चुके हैं, ज्यादातर म्यूचुअल फंड वाले पीएसयू से निकल चुके हैं। वो इसीलिए कि गिरावट आएगी तो ircon चाहे जितना अच्छा बना रहे वो निपटेगा उस चीज में। भले ही यहाँ पर दूसरे स्टॉक्स में 30% गिरावट आई तो ircon में 15% की गिरावट आएगी, लेकिन वही तो आपको अपॉर्चुनिटी क्रिएट करवाएगा बाय ऑन डिप। जब हमें पता है कि हमारा स्टॉक अच्छा है तो एक बाय ऑन डिप तो बनता ही है, अगर कोई 15 से 20% की गिरावट हमें मिल जाती है तो। सो उम्मीद है काफी कुछ आपको समझ में आया होगा। एंड ऐसे में ircon एक परफेक्ट पिक लगता है, अगर आपके पास है तो एक बहुत अच्छी बात है। बट मैं आपको बता दूं टेक्निकल बेसिस पर, फंडामेंटल बेसिस पर तो आपने समझ लिया कि ये बहुत ही अच्छी चीज हमें देखने को मिल रही है हमारे सामने। railway स्टॉक्स में बहुत ही बेहतरीन, आईआरएफसी तो बराबर भी नहीं दे पा रहा है, बट यहाँ पर आपके सामने ircon है जो कि एक रीजनेबल प्राइस पर मिल रहा है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक ट्रेंड लाइन जो कि आपके सामने चलना स्टार्ट हुई थी 2023 जुलाई के समय ircon के अंदर, एंड ये लगातार स्टॉक चला था, लगातार स्टॉक ये चला है एंड आपका 360 रुपए का हाई बनाया।
बहुत अच्छी बात। बट अभी क्या हुआ है कि इस जगह पर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई है एंड ट्रेंड लाइन ब्रेक होने के बाद आपके सामने ये प्राइस कंसोलिडेशन में देखने को मिल रहा है। ऑफकोर्स बहुत सारे पैटर्न आपको देखने को मिल जाएंगे, आप देख सकते हैं same to same pattern Ircon का भी देखने को मिला है। जब भी ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है एक कंसोलिडेशन होता है एंड उसके बाद कंसोलिडेशन के बाद एक समझ में आता है कि ये हायर साइड जाना है या फिर लोअर साइड जाना है। एंड ऐसे में दो सौ छप्पन रुपए बहुत इंपॉर्टेंट लेवल लगता है, बिकॉज कंसोलिडेशन उसी के आसपास हो रहा है, उसी स्टॉक यही लेवल के आसपास है, इस लेवल को तोड़ नहीं रहा है ये स्टॉक। दो सौ छप्पन, दो सौ पचपन ये काफी इंपॉर्टेंट लेवल हो जाते हैं ircon के अंदर। अगर ये टूटते हैं बाय चांस, अगर ये टूटते हैं दो सौ छप्पन, दो सौ पचपन के लेवल, देन यहाँ पर एक कहीं ना कहीं गिरावट हो सकती है एंड वो गिरावट कहीं ना कहीं बीस परसेंट तक की हो सकती है, करेक्शन में बदल सकती है। वो आपको दो सौ रुपए वन नाइनटी तक लेकर आ सकता है। ये है ircon के अंदर। बट ऐसा नहीं है कि इनके साथ ही ऐसा हो रहा होगा, ये पूरा पीएसयू पैक जब गिर रहा होगा तभी ये होना मुमकिन है। अदरवाइज ircon एक रीजनेबल वैल्यू पर चल रहा है, एक सही सटीक प्राइस पर चल रहा है, कोई कमी दिखाई नहीं दे रही है। सो दैट इसीलिए ircon के अंदर कोई बहुत हैवी गिरावट आना एक नामुमकिन जैसी बात है। बट पूरा पीएसयू पैक जब गिरता है तो आप समझिए कि आपके पीयर जो हैं गिर रहे हैं, आरवीएनएल टूट रहा है, तो ऐसे में आप कैसे बच जाएंगे? आधी गिरावट तो आपको झेलनी पड़ेगी एंड वही बनता है बाई ऑन टिप। तो अगर किसी को नई खरीदारी करनी है तो कुछ थोड़ा सा यहाँ पर गौर करिए एंड अगर दो सौ छप्पन टूटता है तो वेट करिए, कहीं ना कहीं आपको जो है निचले लेवल देखने को मिल सकते हैं, निचले लेवल देखने को मिल सकते हैं। एंड ऐसे में एक बाई ऑन डिप बनता है, नई खरीदारी का भी समय बनता है। अगर किसी को चेज करना है तो कुछ यहाँ पर जो है आपके सामने ये सारी चीज़ है, आप अपनी स्क्रीन पर भी लगा सकते हैं एंड उसको यहाँ पर जो है एक समझ कर आप ट्रेड भी ले सकते हैं जैसा भी आप चाहें। दो सौ छप्पन एक इंपॉर्टेंट लेवल दिख रहा है, एक कंसोलिडेशन का लेवल दिख रहा है। कोई चाहे तो स्टॉप लॉस लीजिए छोटा सा एंड अपना ट्रेड करिए। अगर आपको ट्रेड करना आता है, अगर आपको ये सारी चीजें समझ में आती हैं तो दो सौ छप्पन हमारे सामने साफ साफ दिख रहा है कि एक इंपॉर्टेंट लेवल है, तो एक स्टॉप लॉस रखकर कोई चेज करता है तो शायद वो गलत नहीं होगा, बट अगर स्टॉप लॉस हिट हो गया तो निकल जाना। बस ये एक बात याद रखिएगा, ये सिर्फ और सिर्फ ट्रेडर्स या शॉर्ट टर्म वालों के लिए है, इससे कोई वास्ता नहीं है। मैं सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूँ। लॉन्ग टर्म में अगर निचले लेवल पर मिले तो ये काफी अच्छा एक बाई पिक बन सकता है ircon. तो उम्मीद है काफी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एंड एडवाइस से जरूर सलाह लीजिए और खुद की स्टडी करिएगा, उससे बेहतर कुछ भी नहीं है। खुद की स्टडी मस्ट है। तो आप दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।